बिहार के भागलपुर के रहने वाले राजा कुमार बड़े बड़े वैज्ञानिकों की तरह आविष्कार कर रहे हैं। उन्होंने एक ऐसी लैंड माइंस का आविष्कार किया है जो भारत के दुश्मनों के लिए घातक होगा। यानी कि अगर भारतीय बॉर्डर पर युद्ध के दौरान अगर कोई दुश्मन इस लैंड माइंस पर पैर रखता है तो लैंड माइंस विस्फोट हो जाएगा। हालाँकि यहाँ एक दिलचस्प बात यह भी है कि अगर कोई भारतीय सैनिक इस लैंड माइंस पर पैर रखता है तो ये उपकरण विस्फोट नहीं करेगा, यानी कि केवल दुश्मन के लिए ये उपकरण घातक है। अब नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं Janta Junction. बिहार के भागलपुर के मजदूर अभय राम का बेटा राजा कुमार केवल 16 साल की उम्र में ही वैज्ञानिकों की तरह बड़े-बड़े काम कर रहा है। राजा ने केवल अभी अपनी मैट्रिक की परीक्षा पास की है और इतनी छोटी सी उम्र में अपने देश भारत के लिए बड़े-बड़े उपकरण बना रहा है ताकि बॉर्डर पर रहने वाले सैनिक इस डिवाइस का इस्तेमाल दुश्मनों को खत्म करने के लिए करें। राजा ने बताया कि लैंड माइंस पर जैसे ही दुश्मन पैर रखेंगे ये विस्फोट कर जाएगा और दुश्मन वहीं खत्म हो जाएगा। हालांकि इसके लिए सैनिकों के जूते में भी एक डिवाइस लगानी होगी जिससे कि लैंड माइंस सैनिकों की पहचान कर ले और जब सैनिक लैंड माइंस पर पैर रखें तो ये विस्फोट ना हो। साथ ही राजा ने एक और यंत्र बनाया है जिससे कि दुश्मन अगर बॉर्डर पर घुसने की कोशिश करते हैं तो ये यंत्र घुसपैठिए के आने पर बेस कैंप को अलर्ट कर देगा, यानी कि दुश्मनों की निगरानी के लिए एक बॉर्डर सुरक्षा यंत्र बनाया है। राजा का आविष्कार यहाँ खत्म नहीं होता, ये देश की सुरक्षा के लिए अभी और आविष्कार कर रहे हैं। राजा स्वचालित रडार बनाने की कोशिश में लगे हैं जिससे कि अगर बॉर्डर के रास्ते से घुसपैठ भारत आते हैं तो उनके आते ही गोलियां अपने आप चलने लगेंगी। इसके अलावा राजा कचरे की आग से बिजली पैदा करने वाला यंत्र भी बना रहे हैं, जिसका डेमो इन्होंने कचरे की आग से पैदा की गई बिजली से एक बल्ब को चमका कर दिखाया है। ये बिहार का छोटा साइंटिस्ट अपने आविष्कारों से लोगों को हैरान कर रहा है। राजा ने एक ऐसा यंत्र बनाया है जिसका इस्तेमाल अगर गाड़ियों में किया जाए तो जैसे ही गाड़ी चलाते ड्राइवर की पलकें झुकेगी, गाड़ी अपने आप बंद हो जाएगा। यानी कि सफर के दौरान अगर गाड़ी चला रहे किसी व्यक्ति को नींद आ जाए और उसकी पलकें झपके तो गाड़ी अपने आप बंद हो जाएगी, जिससे एक्सीडेंट होने की संभावना नहीं रहेगी। राजा के परिवार वालों ने बताया कि राजा का झुकाव बचपन से ही इलेक्ट्रॉनिक सामान बनाने की तरफ ज़्यादा रहा है। बचपन में भी मोटर पंप, रोबोट जैसे उपकरण बनाया करते थे। इन सब आविष्कारों में गांव के आशीष रंजन कभी-कभी राजा की मदद करते हैं। आर्थिक स्थिति खराब होने की वजह से राजा इन आविष्कारों को लेकर आगे नहीं बढ़ पाते। अगर आर्थिक सहयोग मिले तो इन उपकरणों को बड़ा रूप देकर इसे प्रदर्शित किया जा सकता है। राजा ने कहा कि अभी तक मेरे किसी भी आविष्कार को देखने के लिए कोई नहीं आया। मेरे स्कूल में भी सभी को मेरे द्वारा आविष्कार की गई उपकरणों के बारे में पता है, लेकिन मेरे मॉडल को कोई भी प्रदर्शित नहीं करता।
ट्रिपल आईटी भागलपुर के head electronic and communication engineer doctor Dheeraj Kumar Sinha ने राज्य के इन आविष्कारों को देखकर कहा कि अभी इस तरह का डिवाइस किसी ने भी देश की सेना के उपयोग में नहीं लाया है, जो दुश्मनों को देखते ही ऑटोमेटिक तरीके से फायर करने लगे। लेकिन राजा के द्वारा बनाए गए उपकरण देखने के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। अगर राजा नई तकनीकी का आविष्कार कर पाते हैं तो उन्हें ट्रिपल आईटी में लाया जाएगा और अगर उनके द्वारा बनाया गया उपकरण सही साबित हुआ तो उन्हें स्टार्टअप योजना के तहत आर्थिक मदद भी दी जाएगी। बाकी आप बिहार के इस छोटे साइंटिस्ट के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में बताइएगा और आगे की खबरों के लिए देखते रहिए Janta Junction. धन्यवाद।